Hello दोस्तों, welcome back to our channel. My name is sonam chauhan। तो आज की हमारी क्लास का टॉपिक है आधुनिक भारत में चिंतन एवं विचार, यानी कि सुधार परंपराएं, यानी कि जो रिफॉर्म्स ट्रेडिशंस है उनके बारे में बात करेंगे, जिनमें से सबसे पहले थिंकर्स जो उनसे रिलेट करते हैं वो है RajaRamMohanRoy. ठीक है, तो जब भी रिफॉर्म्स ट्रेडिशंस की बात आती है तो स्टार्टिंग में RajaRamMohanRoy की ही बात आएगी। तो इस वाले चैप्टर में और आने वाले चैप्टर में बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, सो इसके लिए सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली जो भी अपडेट है, जो भी वीडियोज़ है, उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। बाकी अब तक के जो भी लेक्चर्स है वो आपको क्लियर आउट हो चुके होंगे, लेकिन फिर भी कोई डाउट है, कोई आपका क्वेश्चन है तो नीचे कॉमेंट में आप पूछ सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपके द्वारा पूछे गए जो कॉमेंट में क्वेश्चन होते हैं वो हम पढ़ करके इमीडिएटली आपको वो आंसर प्रोवाइड कराएं, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है कि आपके आपने जो क्वेश्चन पूछा है वो हम नहीं देख पाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल इस समय पे है। और मेरी पूरी कोशिश है कि आपके एग्जाम से पहले जो आपके टॉपिक है ना वो कवर कराऊँ। सो हम पूरी, लेकिन कोशिश हमारी रहती है कि आपके द्वारा जो पूछे गए जेन्युइन क्वेश्चन है उनका मैं वहाँ पर आपको जवाब दूँ। ठीक है, तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो सबसे पहले बात करेंगे हम भारतीय पुनर्जागरण, आधुनिक भारत में चिंतन एवं विचार, so Indian Renaissance thinking and ideas in modern India. ठीक है, लेकिन सबसे पहले बात यहाँ जानने की कि पुनर्जागरण एग्जैक्टली क्या चीज़ है, रेनेसा एग्जैक्टली क्या चीज़ है। देखिए, किसी भी देश के विकास की जो अवस्था होती है ना, वो आ, उसकी जो अवस्था होती है वो एक बहुत लंबे समय के बाद ही डेवलप हो पाता है, क्योंकि एकदम से या कुछ दिनों में, कुछ सालों में वो डेवलप नहीं होता, कई साल लग जाते हैं उसे उस अवस्था तक पहुंचने के लिए। तो ये बहुत लंबा टाइम होता है। फिर उसके बाद जो उन्नति की ओर बढ़ने की वो आ, मतलब अवस्था होती है उसी का नाम पुनर्जागरण है। और इस अवस्था में जितनी भी Socialreforms होती हैं उनको उनको लेकर के बहुत सारे मूवमेंट होते हैं। जो सामाजिक बुराइयाँ होती हैं वो ख़त्म की जाती हैं और मतलब देश की उन्नति में जो रुकावट पैदा करती हैं उनको ख़त्म करके जो सिचुएशंस क्रिएट की जाती है, जो देश बनाया जाता है, सो बेसिकली वो एक पुनर्जागरण ही उसको बोला जाता है। ठीक है, कि Renaissance is the name is the name of the stage of development of any country which moves towards progress after a long period. Renaissance is also known by the name of revival, intellectual movement, cultural movement and new awakening etcetera. कहने का मतलब है कि इस रेनेसा की जो की जो एक्टिविटी है, सो बेसिकली इसमें कल्चरल मूवमेंट देखने को मिलता है एंड इंटेलेक्चुअल मूवमेंट होता है, और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कल्चरल मतलब सोशल लेवल पर मूवमेंट होते हैं। सो ये जो मूवमेंट है ना, ये Socialreforms, ये सोशल जो रिफॉर्म्स ट्रेडिशंस होते हैं उनके बेस पर यहाँ पर कराए जाते हैं कि समाज में जितनी भी बुराई है उनको ख़त्म किया जा सके। ठीक है, तो नाइनटीन तो भारतीय इतिहास में जब हम बात करते हैं कि इंडियन हिस्ट्री की बात करते हैं तो नाइनटीन सेंचुरीज एक ऐसी सेंचुरीज रही है जहाँ पर सबसे ज़्यादा इंडियन रेनेसा की जो मतलब एक्टिविटी है, जो पुनर्जागरण की एक्टिविटी वो देखने को मिली। सो इसी समय भारतीय जीवन में नवजागरण का स्पंदन हुआ। कहने का मतलब है कि जो नवजागरण है, जो रेनेसा है, उसको डेवलप किया गया, उसको क्रिएट किया गया और जिसे भारतीय पुनरुद्धार तथा पुनर्जागरण की संज्ञा भी दी जाती है। ठीक है, पुनः मतलब एक तरीके से रेनेसा की, मतलब रेनेसा की संज्ञा दी जाती है, आप यहाँ पे समझ सकते हो। ठीक है, आगे बात करते हैं कि भारतीय पुनर्जागरण की, यानी कि इंडियन रेनेसा की। अभी तो हमने बात की पुनर्जागरण को लेकर के, सो बेसिकली जो रेनेसा होता है उसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, ठीक है, क्लियर आउट हुआ। अब बात करेंगे यहाँ पे इंडियन रेनेसा की, यानी कि भारतीय पुनर्जागरण की, कि भारत में पुनर्जागरण का क्या प्रोसेस था, किस तरीके से हुआ। तो हीगल ने यहाँ पर एक डेफिनेशन दी, एक डिफाइन किया है भारतीय पुनर्जागरण को, या किसी भी देश के लिए पुनर्जागरण की क्या सिचुएशंस हो सकती है, क्या उसका मीनिंग्स है। हीगल एक काफ़ी मतलब फेमस थिंकर रहे हैं, नहीं पढ़ा है तो वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर आपने फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ा ही होगा, तो डेफिनेटली आपको पता ही होगा हीगल कौन है। ठीक है, तो हीगल कहते हैं कि बिना पुनर्जागरण के कोई भी सुधार संभव नहीं है। So Hegel, no reforms is possible without Renaissance. तो यहाँ पर क्या है कि जब तक रेनेसा नहीं होगा तब तक हम उस कंट्री में, उस देश में, उस समाज में हम सुधार नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक बुराइयाँ जमी रहेंगी तो उसमें सुधार नहीं होगा, बुराइयाँ ख़त्म होंगी, रिफॉर्म्स होंगे, जो रिफॉर्म ट्रेडिशंस होंगे, तभी जा करके सारी चीज़ें सुधर पाएंगी। ठीक है, और नाइनटीन सेंचुरी की जब स्टार्टिंग हुई थी तो भारत में ओंगली शिक्षा का, ओंगली शिक्षा की स्टार्टिंग हुई थी। सो इससे बहुत अधिक इफेक्ट देखने को मिला था, क्योंकि जब भारत से लोग बाहर पढ़ने के लिए जाते थे तो वो वहाँ पे सिचुएशन देखते थे, कल्चर देखते थे कि इतना मतलब इंडिपेंडेंट है, ठीक है, डेमोक्रेसी मिली हुई, अपने अधिकारों के लिए लो, लोग लड़ रहे हैं, किसी के ऊपर मतलब डोमिनेट जैसी सिचुएशन नहीं है, तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को मिला, अवेकनिंग वहाँ पे देखने को मिली। ठीक है, तो विदेशों में हो रहे जितने भी घटनाक्रम थे उनसे परिचित लोग थोड़े थोड़े होने स्टार्ट हो गए थे। ठीक, So Anglo education started in India is the beginning of the 19th century, due to which Indians Western thinker also started becoming familiar in the uh, development happening abroad. ठीक है, तो इससे मतलब जितनी भी घटनाएं थी भाई उससे अवेकनिंग होती गई। अब जब आप एक जगह रहोगे तब तक आपको नहीं पता लगा कि देश दुनिया में क्या हो रहा है, लेकिन जब आप घर से बाहर निकलोगे, आप कहीं बाहर सिटी में जाओगे या सिटी से बाहर अब्रोड जाओगे, तभी आपको चीज़ें क्लियर आउट होंगी कि हाँ भाई आ, मैं जहाँ रहता था वहाँ की कंडीशन कैसी थी, इन्वायरमेंट कैसा था, एंड then यहाँ पे एनवायरनमेंट कैसा है। अगर कोई बुराइयाँ भी हैं तो वो भी क्लियर कट दिख जाती है। ठीक है, तो यही है कि जब अब्रोड जाने लगे एजुकेशन तो उससे भी फ़र्क यहाँ पे देखने को मिलता है उससे भी। सो RajaRamMohanRoy ने जहाँ सामाजिक कुरीतियों को दूर करने का प्रयास किया, वही जो दयानंद सरस्वती थे उन्होंने भी वेदों की ओर लौट चलो का नारा दिया, ताकि Socialreforms हो सके, ताकि जितनी भी बुराइयां वो खत्म हो सके। So when Raja Ram Mohan Roy try to remove social evil, Swami Dayanand Saraswati gives the slogan of go back to Vedas. ठीक है, एंड uh, जो SwamiVivekanand थे उन्होंने शिकागो के विश्व धर्म संसद में 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे में भाषण देकर गौरवशाली भारतीय संस्कृति का झंडा विश्व में फहराया। यानी कि SwamiVivekanand hoisted the flag of the glorious Indian culture in the in the world by giving a speech at the World Parliament of Religions in Chicago on September 11, 1893। ठीक है, वहाँ जाकर के उन्होंने अपने देश को रिप्रेजेंट किया, अपने देश की कल्चर के बारे में, अपने देश की जो आ, मतलब संस्कृति है उसके बारे में वहाँ पे एक्सप्रेस किया और एक तरीके से मतलब वहाँ पे अपना संस्कृति का जो झंडा होता है, फ्लैग ऑफ कल्चर है, वो वहाँ पर वो प्रेजेंट किया। ठीक है, तो ये छोटी छोटी ऐसी चीज़ें थी जो मूवमेंट का हिस्सा बनी, जो एक अवेकनिंग का हिस्सा बनी। और इसके बाद नेक्स्ट हम अगर बात करें कि भारत में पुनर्जागरण के क्या क्या रीजंस थे या क्या क्या उसके कॉजेज थे, causes of renaissance in India, तो बहुत सारे ऐसे रीजंस निकलते हैं, बट उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे कुछ पॉइंट है, जैसे सबसे पहला है इन्फ्लुएंस ऑफ वेस्टर्न सिविलाइजेशन, दूसरा है अंग्रेजी शिक्षा या पाश्चात्य संपर्क यानी English education and western contact. अब अब यहाँ पर जैसे हम अभी बात ही कर रहे थे कि जब तक आप एक कमरे में अंदर बंद रहोगे तब तक आपको चीज़ें क्लियर आउट नहीं होंगी, लेकिन जब जैसे ही आप बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो आपको आपको नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों चीज़ें दिखाई देंगी। ठीक है, तो जब अंग्रेजी शिक्षा और पाश्चात्य संपर्क हुआ तो वहाँ पर चीज़ें देखी कि यही लोग हैं जो हमारे इंडिया में रह कर के मतलब डोमिनेट कर रहे हैं और बहुत सारी ऐसी मतलब कुरीतियाँ हैं जो ख़त्म ही नहीं हो रही हैं और ये सपोर्ट भी कर रहे हैं यहाँ पर, ये तो बहुत गलत है। और जब बाहर के विदेशों से जब वो उनका कांटेक्ट हुआ, विदेशों में आना जाना हुआ, तब देखा कि ये चीज़ें यहाँ पर तो बिल्कुल भी नहीं, यहाँ पर तो ज़ीरो है, इस तरह की चीज़ें है ही नहीं, इक्वालिटी है तो वुमेन और मैन को लेकर के बहुत सारी चीज़ें हैं और अधिकार मिले हुए हैं, तो इस तरह की अवेकनिंग वहाँ पर देखने को मिली। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है कि ईसाई धर्म प्रचारकों का भारत आना यानी कि Christians missionaries coming to India, पत्र पत्रिकाओं की भूमिका, लेटर रोल ऑफ मैगजीन्स, तो इनकी वजह से भी लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा चेतना, बहुत ज़्यादा जागृति फैली, बहुत ज़्यादा अवेकनिंग उन, उनके अंदर आई कि भाई ये बुराइयां हैं, सोसाइटी को इन बुराइयों से मुक्त करना है, दूर करना है। ठीक है, बुराइयां हम आगे बात करेंगे क्योंकि सोसाइटी में बहुत सारी बुराइयां तब थी, रिफॉर्म्स होकर के वो ख़त्म हुई, लेकिन अभी भी कुछ बची हुई हैं। खैर समय रहते हुए सारी बुराइयां ख़त्म हो जानी है। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है संस्कृति विशारदों की भूमिका यानी कि रोल ऑफ ओरिएंटल कल्चर। इसके अलावा नेक्स्ट है भारतीय मनीषियों की भूमिका, रोल ऑफ इंडियन मिस्टिक्स। ठीक है, तो ये सारे ऐसे रीजंस यहाँ पर आ, हमने बताए कि जिनकी वजह से भारत में रेनेसा की जो स्टार्टिंग है वो देखी गई है, जो उनसे रीजंस बने भारत में रेनेसा के। ठीक है, इसके अलावा अगर नेक्स्ट हम बात करेंगे नेचर ऑफ इंडियन रेनेसा यानी कि भारतीय पुनर्जागरण का स्वरूप कैसा था। अब सामाजिक और धार्मिक आंदोलन, जितने भी सोशल और जो रिलीजियस मूवमेंट थे वो अंधविश्वासों, कुरीतियों के विरुद्ध उनका विद्रोह था। सुधारकों का उद्देश्य क्या था, जितने भी रिफॉर्मर्स थे उनका उद्देश्य क्या था कि केवल इन खराबियों को दूर करना ही नहीं था, बल्कि वे समाज में नवीन आदर्शों का समावेश भी चाहते थे कि भाई जितनी बुराइयां हैं ये तो जाए ही जाए, साथ साथ में कुछ अच्छाइयाँ हमारी सोसाइटी में आए, कुछ नए रिफॉर्म्स सोसाइटी में आने ज़रूरी हैं। The social of religions movement was a Rebellion against superstitious and evil uh, uh, practices. The aim of the reforms was not only to remove these evils but evils but they also wanted to incorporate new new ideal in the society. ठीक है, नए आदर्श आने चाहिए, नए आइडियल आने चाहिए, जो जो बुराइयां हैं वो ख़त्म होनी चाहिए। बट इतना ही नहीं कि ख़त्म होकर के आराम से बैठ गए, नहीं, नए जो आइडल्स हैं, जो आइडियलिस्टिक जो चीज़ें हैं वो होनी चाहिए सोसाइटी में। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रकृति, nature of modern IndianPolitical Thought. So आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की जो प्रकृति है वो बहुत बहुमुखी है, मल्टीफिकेटेड है। तो आधुनिक चिंतन में जो मॉडर्न थिंकर्स हैं उनकी, उनका इफेक्ट क्या है कि धार्मिक और सामाजिक सुधारों से उनका मतलब जो प्रभाव है वो देखने को मिला। ठीक है, और इसमें मुख्य रूप से RajaRamMohanRoy, दयानंद सरस्वती प्रमुख रूप से सम्मिलित है। अगर हम Socialreforms की बात करते हैं या फिर हम मॉडर्न जो इंडिया है उसकी बात करते हैं तो the nature of modern India political thinking is multifaceted. Modern thinking originated from religious and Socialreforms. RajaRamMohanRoy and Dayanand Saraswati are mainly involved. और आगे हम ये कह सकते हैं कि आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की जो मॉडर्न IndianPolitical Thought है उसमें सुधारवादी, उदारवादी, उग्रवादी, सर्वोदय, समाजवादी प्रकृति से ये ओतप्रोत था। कहने का मतलब है इस पूरे मोमेंट में, इस पूरे नेचर ऑफ अगर मॉडर्न IndianPolitical Thought की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आइडियल जो लिबरल है वही नहीं थे, बल्कि सुधारवादी भी थे, उदारवादी भी थे, यानी कि जो लिबरल भाई यहाँ पर रिफॉर्मर्स भी थे, लिबरलिस्ट भी थे, मॉडर्निस्ट भी थे, और साथ साथ में सर्वोदय और समाजवादी जो सोशलिज्म से जुड़े हुए थे वो भी थे। सबका इंक्लू सबका एक समूह था। तो अब थोड़ा सा RajaRamMohanRoy के बारे में जान लेते हैं, कहाँ उनका जन्म हुआ, कैसी फैमिली बैकग्राउंड थी, कैसे उनके थिंकिंग्स जो थॉट थे पॉलिटिकल से को लेकर के वो कैसे थे। सो RajaRamMohanRoy बेसिकली जिन्हें भारतीय इतिहास में आधुनिक युग का जनक भी माना जाता है, उनका जन्म पश्चिमी बंगाल के गांव राधानगर में एक संभ्रांत रूढ़िवादी ब्राह्मण परिवार में 22 मई को 1772 को हुआ था। ठीक है, उनकी प्रारंभिक शिक्षा यानी कि जो स्टार्टिंग जो प्राइमरी एजुकेशन थी वो बंगला और संस्कृत में एक स्थानीय पाठशाला में हुई। So uh, RajaRamMohanRoy considered the father of the modern era in Indian history, was a born in uh, elite conservative Brahmin family Ra, uh, Radhanagar, a village in the West Bengal on 22 May 1772. He is a, uh, received his initial education in Bengal and Sanskrit is a local school. ठीक है, इसके अलावा अगर हम कर्मकांड की बात करते हैं तो जो भी इनका मतलब जीवन रहा, जो उनका मतलब एजुकेशन का रहा, RajaRamMohanRoy ना तो मूर्ति पूजा में विश्वास करते थे, ना ही ये कर्मकांड में विश्वास करते थे। ठीक है, वो बहुत कड़ी आलोचना करते थे, तो वो उनके आलोचक बन गए, अब उसका विरोध करने लगे और इस उद्देश्य से उन्होंने एक लेख लिखा जिसे पढ़कर उनकी माता तारिणी देवी और उनके पिता रमाकांत, जो पहले से बहुत गहरे, जो बहुत ज़्यादा डीपेस्ट मतलब धार्मिक आस्था रखने वाले थे, अंधविश्वासों में वो बहुत ज़्यादा निष्ठा रखते थे, वो उनको बहुत दुख हुआ। उन्होंने अपने पुत्र से एक तरीके से जो रिश्ता था वो तोड़ लिया। ठीक है, वो तोड़ दिया।
एंड फाइनली क्या होता है कि रा-, RajaramMohanRoy गृह त्याग दिया, मतलब उन्होंने घर छोड़ दिया, ठीक है, और ज्ञान की खोज में हिमालय की यात्रा पर निकल पड़े। इस उद्देश्य से तिब्बत पहुंचे और वहाँ भी अंध, वहाँ भी वही मूर्ति पूजा, अंधविश्वास देख करके उन्होंने उस, उनको भी, उनकी भी कटु आलोचना की, उनको भी क्रिटिसाइज किया। अब वहाँ पर जो लामा थे, मतलब जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड थे, उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, उन्होंने वहाँ से भी उनको भगा दिया। अब वो वहाँ से मतलब एक तरीके से इस तरीके से चीज़ें हुई कि बहुत ज़्यादा, अ, अनस्टेबल सिचुएशन होगी। तो वहाँ पर कुछ दयालु ऐसे श्रद्धालु थे, उन्होंने बड़ी मुश्किल से उनकी जान बचाई। Become a harsh critic of rituals and the idol worship and started opposing them for the, for this purpose. He wrote an article regarding which his mother Tarini Devi and father Ramakant, who had deep religious faith and development superstitions, felt extremely sad. ठीक है, अब तिब्बत से लौटते समय हिमालय में उनकी जो भेंट, मतलब उनकी जो मुलाकात वो साधु संतों से हुई। साधु संतों के सत्संग में एक ईश्वर या एकेश्वरवाद में उनकी निष्ठा उत्पन्न हुई। तो while returning from Tibet he must some saint and saint in the Himalayas and his devotions to one god monotheism arose. ठीक है, यानी कि अब उनका जो पूरा का पूरा जो विश्वास था, जो मन था, जो चीज़ें उनके अंदर चल रही थी, तो वो बिल्कुल चेंज हो, हो चुकी थी उस समय पे। वो एकेश्वरवाद में यकीन करने लगे थे, उनका बिलीव्स हो, हो चुका था किसमें, मोनोथिज्म में। ठीक है, RajaramMohanRoy ने अपनी आयु के 1830 से लेकर के 1814 तक के वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी की सेवा में, आ, मतलब बिताए। वे अठारह सौ सत्ता, स-, अ, वे 1807 में रंगपुर के जिलाधीश जॉन डिग्बी के दीवान भी बने। So RajaRamMohanRoy spend in year of his life from the 1803 to 1814 in the service of the East India Company. In 1807 of become the Diwan of Rangpur district magistrate John Digby. ठीक है, तो काफ़ी अच्छी उन्हें पोस्ट भी मिली और ठीक ठाक उनका जीवन यहाँ तक चला। उन्होंने सभी धर्मों के अच्छे अच्छे लक्षणों को तो अपनाया ही, और लेकिन उनमें जितने भी आडंबर थे, कर्मकांड थे, जो अंधविश्वास थे, उनको उन्होंने साथ साथ उनका त्याग भी कर दिया। यानी कि जहाँ चीज़ें उन्हें भाई, अ, रिलीजन्स है, ठीक है, उनमें कुछ पॉजिटिव चीज़ें होती है, कुछ नेगेटिव चीज़ें होती हैं, वो नेगेटिव उन्होंने, अ, डिस मतलब हटा दी, स्पॉइल कर दी। उसके साथ साथ में जो उनकी पॉजिटिव चीज़ें थी, धर्म से जुड़ी हुई, जो उनका विश्वास था, वो उन्होंने अडॉप्ट कर लिया। ठीक है, तो थोड़ा यहाँ पे आपको इनमें बदलाव देखने को मिलता है। तो फल, तो फाइनली जो RajaramMohanRoy थे, उन्होंने एकेश्वरवादी अध्यात्मवादी धर्म में आस्था रखने लगे। ठीक है, और इसके प्रचार के लिए उन्होंने पहले धर्म और दर्शन के विद्वानों से विचार विमर्श किया। 1815 में AatmiyeSabha क्रिएट की उन्होंने, किसके लिए? कि धर्म और दर्शन पर वहाँ पर डिस्कस करना है, एडवाइस के लिए और विचार विमर्श के लिए। ठीक है, AatmiyeSabha स्थापित की कब? 1815 में। इसी के साथ उन धार्मिक विचारों के प्रचार प्रसार के लिए उन्होंने 1828 में ब्राह्मण समाज की स्थापना की। तो Rai, uh, gave up the ostentations and started believing in the, uh, monotheism, a spiritualist.
For its propagations, the first established an AatmiyeSabha in 1815 for discussion with the scholar of religions and philosophy, and is 1828 for the religious propagations established by the Brahmin Society. ठीक है, यहाँ तक की चीज़ें क्लियर आउट आई होप। और, अ, कुछ बच्चों की हमेशा से एक शिकायत रहती है कि आप कंप्लीटली क्यों नहीं कराते। भाई ये पूरा कंप्लीटली ही लेक्चर में हो जाता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम कराते हैं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होता है वही मैं क्लियर आउट कराती हूँ, क्योंकि वैसे तो बुक्स में बहुत सारी चीज़ें होती है। अब जो भाई Telegram पे जो भी पीडीएफ या नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, नोट्स का मतलब क्या होता है कि बुक्स के अंदर जो आपका चैप्टर है उस चैप्टर में से जो आपके एग्जाम के तरीके से जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में आने हैं, जो आपके लिए वैल्यूबल है, वो निकाल करके अलग जो रखे जाते हैं वो नोट्स होते हैं। अदरवाइज किताबें हैं मार्केट में, दुनिया भर की किताबें हैं, पढ़ते रहो, है ना, लेकिन क्या छोड़ना है और क्या पढ़ना है इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैटर नहीं करता है कि आपको मतलब कितना पढ़ना है, मैटर करता है कि क्या-क्या छोड़ना है, ठीक है, तभी चीज़ें, अ, स्ट्रॉन्ग बनती हैं। चलिए अब आगे हम बात करते हैं पॉलिटिकल व्यूज़ ऑफ RajaRamMohanRoy के, यानी कि उनके जो राजनीतिक विचार हैं वे कैसे रहे। सो RajaRamMohanRoy विशेष रूप से ब्रिटिश राजनीति के उन्हें बहुत अच्छा ज्ञान था, ठीक है, क्योंकि भाई ठीक ठाक पोस्ट पर उनके साथ उन्होंने काम भी कर लिया था और काफ़ी लंबे समय तक उन्होंने, उन्होंने, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी में काम किया था। सो बेसिकली जो ब्रिटिश पॉलिटिक्स थी उन्हें बढ़िया नॉलेज थी उसके बारे में। इस आधार पर उन्होंने भारत में राजनीतिक सामाजिक चेतना जागृत, यानी कि जो अवेयरनेस है उसको, उसकी कोशिश की फैलाने की, तो इस वजह से उन्हें नव भारत का संदेश वाहक भी कहा जाता था। तो राय, RajaRamMohanRoy has a good knowledge of the British politics. Uh, on this basis, on the basis of, uh, basis he tried to awakening social consciousness in India, hence he is called of, uh, messenger of new India. ठीक है, तो मैसेंजर ऑफ न्यू इंडिया की उन्हें उपाधि दी गई, एक तरीके से उनके नाम से वो जाने गए कि भाई ये मैसेंजर ऑफ न्यू इंडिया है, यानी कि नए भारत के संदेशवाहक हैं। ठीक है, RajaRamMohanRoy न केवल व्यक्ति की स्वतंत्रता की अवधारणा के समर्थक थे, बल्कि वे राष्ट्रीय स्वतंत्रता के भी समर्थक थे। कहने का मतलब है कि RajaRamMohanRoy केवल इंडिविजुअल इंडिपेंडेंसी को सपोर्ट नहीं करते थे कि भाई केवल लोगों को ही इंडिपेंडेंट मिल जाए, वही फ्रीडम उनको मिल जाए, नहीं, पूरे देश को फ्रीडम मिलनी चाहिए। तो RajaRamMohanRoy was not only supported of the concept of individual freedom, but he is also also supported of the national independency, कि भाई मिलनी चाहिए तो पूरे राष्ट्र को मिलनी चाहिए, हर एक व्यक्ति को मिलनी चाहिए, बट पूरे राष्ट्र को भी मिलनी चाहिए। ठीक है, और RajaRamMohanRoy राष्ट्रीय आधार पर राष्ट्रों की स्वतंत्रता और लोकतंत्र के समर्थक वो हमेशा से रहे हैं। यानी कि जो RajaRamMohanRoy थे was a supporter of the independence and democracy nations in, uh, on a national basis, यानी कि नेशनल लेवल पर इंडिपेंडेंसी के साथ साथ डेमोक्रेसी को भी वो सबसे ज़्यादा सपोर्ट करते थे।
ठीक है, अलावा अगर हम शाम-, अ, सामाजिक विचार की बात करते हैं, social views of RajaRamMohanRoy, कि वो उनके सोशल व्यूज़ कैसे थे। सो एक समाज सुधारक के रूप में RajaRamMohanRoy के विचार अपने युग में, अ, प्रगतिशील ही नहीं है बल्कि क्रांतिकारी भी देखने को मिलते हैं। As a, social reforms RajaRamMohanRoy thought were not only progressive but also revolutionary in his era. तो अपने समय में वो सिर्फ और सिर्फ प्रगति ही नहीं चाहते थे, वो क्रांतिकारी भी थे, वो बदलाव भी चाहते थे। तो उन्होंने सती प्रथा, बाल विवाह, विधवा दुर्दशा, जाति प्रथा, अस्पृश्यता जैसे जो, जो एक तरीके से बहुत ही संक्रामक टाइप की जो रोग है ना, ये, ये समाज से जुड़े हुए, इनसे ग्रसित जो भारतीय विशेषकर हिंदू समाज में, अ, एक तरीके से नवचेतना का उन्होंने संचार किया, एक अवेकनिंग का संचार किया। अ, so he spread a new, uh, consciousness in the Indian specially Hindu society suffering, uh, from infections disease like a sati, child marriage, widow remarriage, caste system and untouchability to try to get a right to these disease. So उनका विचार यही था कि भाई, अ, समाज सुधार को लेकर के उनके यही पॉइंट थे कि सती प्रथा को बिल्कुल हटा दिया जाए और समाज में सती प्रथा होगी, बाल विवाह हो गया, दहेज प्रथा हो गया, ठीक है, विधवा विवाह हो गया, तो इस तरह की जो चीज़ें थी उन्होंने इन पर बहुत ही, अ, मतलब मैं, बहुत मेहनत की, बहुत बड़ा उनका योगदान यहाँ पे माना जाता है। और आज अगर, अ, भारत में सती प्रथा को, का उन्मूलन अगर यहाँ पे देखा जाता है तो उनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन RajaRamMohanRoy को जाता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम इनके political thought की बात करते हैं, ठीक है, कि भाई उनके राजनीतिक विचार कैसे रहे हैं, तो जैसे महान शिक्षा, शिक्षा शास्त्री के रूप में आप इन्हें देख सकते हो, ग्रेट एजुकेशनलिस्ट के रूप में इन्हें देखा जाता है, आर्थिक सुधार संबंधी योगदान इनके काफ़ी देखे जाते हैं, contribution relation to economic reforms. So केवल उन्होंने Socialreforms पर ही काम नहीं किया है, उन्होंने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हो गया आपका, अ, और बहुत सारे ऐसे फील्ड हैं, सब में रिफॉर्म्स, उनका काम ही था रिफॉर्म्स करना, ठीक है, बुराइयों को ख़त्म करना, ट्रेडिशंस जो रिफॉर्म्स ट्रेडिशंस हैं, इसीलिए इस चैप्टर का नाम ऐसे नहीं है कि सुधार परंपराएं, यानी कि जो ट्रेडिशंस रिफॉर्म्स हैं वो इसीलिए इनका नाम रखा गया है, ठीक है, कि हर फील्ड से, चाहे वो, अ, किसी भी फील्ड का हो, इकोनॉमी है, पॉलिटिकल है, सोश-, सोशल है, हर फील्ड से जो एवल्स है उनको रिफॉर्म्स किया जाए, उनको बुराइयों को ख़त्म किया जाए, ठीक है, जो समाज को दूषित करती है और इनडायरेक्टली वो पूरे देश को दूषित करती है। सो आई होप ये लेक्चर आपको क्लियर आउट हो चुका हो, लेकिन फिर भी कोई डाउट है तो हम हमेशा से कहते हैं कि भाई कमेंट में अपना क्वेश्चन छोड़ दिया करो, तो हम, अ, टाइम लगते ही आपके क्वेश्चन का आंसर देते रहेंगे, ठीक है। बाकी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।